हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? फिर से स्वागत है आपका Deenaxo Automotives यूट्यूब चैनल पर, जहां हम आपको सबसे शानदार डील्स और जानकारी लाते हैं। दोस्तों, फेस्टिवल सीजन शुरू हो चुका है और बहुत से लोग इस समय नई कार खरीदने का मन बना रहे हैं। अगर आप भी नई कार की तलाश में हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सात upcoming cars की, जो अगले तीन महीनों में इंडिया में लॉन्च होने वाली है। इसमें आपको launch date, features, engine specifications और प्राइसिंग की जानकारी मिलेगी। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो और सबसे पहले बात करेंगे नंबर सात पोजीशन की कार की। नंबर सेवन पोजीशन पर MG Gloster facelift आती है। MG Gloster facelift की काफी लंबे समय से ही टेस्टिंग चल रही है, जिसकी वजह से टेस्टिंग के दौरान ग्लॉस्टर फेसलिफ्ट के काफी सारे स्पाइसॉट्स देखने को मिले। रूमर्स की माने तो चाइनीज कंपनी की ओर से आने वाली मैक्सिस डी उन्नीस को ही MG Gloster facelift के नाम से इंडिया मार्केट में लॉन्च किया जाएगा। हालांकि नई MG Gloster regular Gloster के मुकाबले कंप्लीटली चेंज रहने वाली है। फ्रंट में sharp grille, big size bumper, level two ADAS panoramic sunroof और रेडिसाइन एक्सटीरियर देखने को मिलेगा। इंजन स्पेसिफिकेशंस के अंदर आप सभी को वही इंजन देखने को मिलेंगे, यानी एक टू लीटर डीजल इंजन, साथ ही एक two litre turbo diesel engine भी कंटिन्यू कराया जाएगा, जो कि मैनुअल ए एम टी और D C T gear box के साथ में प्रेयर होगा। इंटीरियर भी इस गाड़ी के इस बार काफी सारे अपडेट्स एंड मॉडिफिकेशंस के साथ में आएगा, जैसे कि लेदर इट अपहोल्स्ट्री, नई बड़ी साइज की स्मार्ट इन्फो सिस्टम जैसी कई सारे प्रीमियम फीचर्स गाड़ी के अंदर इनबिल्ट रहेंगे। बाकी इस गाड़ी की प्राइसिंग की बात कर ले तो नई MG 2024 की प्राइसिंग पाँच लाख रुपए ज्यादा देखने को मिल सकती है। नंबर सिक्स पोजीशन पर Maruti Suzuki Grand Vitara car आती है। सेवन सीटर ग्रैंड विटारा एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है, लेकिन इस गाड़ी का अब जल्द ही आप सभी को एक सेवन सीटर वर्जन भी देखने को मिलेगा, जिसमें कि गाड़ी का एक्सटीरियर डिजाइन में मेजर और कॉस्मेटिक अपडेट देखने को मिलेंगे। इस सेवन सीटर की जो सेफ्टी होगी वो और भी ज्यादा एनहांस और बेहतर है कर दी जाएगी। फ्रंट के अंदर आपको 360 डिग्री कैमरा और लेवल टू सिस्टम भी देखने को मिल जाएगा। प्राइसिंग की बात करें तो ग्रैंड विटारा सेवन सीटर की स्टार्टिंग प्राइस 10 लाख रुपए से स्टार्ट होगी। इंडियन स्पेसिफिकेशंस के अंदर कोई अपडेट नहीं होगा, रेगुलर इंडियन को ही कंटिन्यू करा जाएगा। इंटीरियर में भी ऐसे कोई खास अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि सिस्टम की यूआई को और भी ज्यादा बेहतर कर दिया जाएगा और इस गाड़ी का लॉन्च 2024 में नवंबर महीने तक कर दिया जाएगा। नंबर फाइव पोजीशन पर Renault Arkana आती है।
Renault Arkana के प्रीमियम लुक्स एंड डिज़ाइन के साथ साथ हाइब्रिड पावर 10 के साथ में इंडिया मार्केट के अंदर लॉन्च होगी। अगर आपको लग्जरी फील चाहिए और साथ ही भी चाहिए तो इस गाड़ी का वेट डेफिनेटली कर सकते हैं। फ्रंट का जो लुक्स इन डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश रहेगा, बाकी इस गाड़ी के अंदर आपको सनरूफ है, ग्राउंड क्लियरेंस और लेवल टू भी देखने को मिलेगा। इस गाड़ी की प्राइसिंग 15 लाख से लेकर 20 लाख तक की रखी जाएगी। इंजन स्पेसिफिकेशंस के अंदर एक एक दशमलव छह litre four cylinder hybrid petrol engine available करवा दिया जाएगा, जो कि मैनुअल सीवीटी और ईसीवीटी गियरबॉक्स के साथ में पैर होगा। टेक्निकल features में लगभग सभी तरह के एडवांस्ड और प्रीमियम features देखने को मिल जाएंगे, जैसे दस दशमलव दो पाँच इंचेस की smart info system, digital instrument cluster shock, wind antenna जैसे कई सारे features गाड़ी के अंदर देखने को मिल सकते हैं। लॉन्चिंग की बात करें तो नवंबर 2024 में Renault Arkana लॉन्च हो जाएगी। नंबर फोर पोजीशन पर Toyota Rush आती है। Toyota Rush आपको तो पता ही होगा कि भारतीय बाजार में टोयोटा फॉर्चूनर नाम की फुल साइज SUV आती है, लेकिन फॉर्चूनर काफ़ी कॉस्टली कार है, जिसकी वजह से उस गाड़ी को आसानी से कोई कंसिडर नहीं कर पाता। लेकिन टोयोटा अब जल्द ही Toyota Rush नाम के एक फुल साइज SUV को इंडियन मार्केट के अंदर लॉन्च करने वाली है, जिसके लुक्स एंड डिज़ाइन तो डिसेंट रहेगा, लेकिन ये गाड़ी एक फुल साइज SUV के तौर पर यह इंडिया मार्केट में लॉन्च होगी, जो कि सेवन सीटर कैपेबिलिटी के साथ में आएगी। इस गाड़ी की प्राइसिंग इंडियन मार्केट के अंदर 14 लाख से लेकर बीस शून्य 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 तक की रखी जाएगी। इंजन स्पेसिफिकेशंस के अंदर एक एक दशमलव पाँच litre four cylinder naturally aspirated petrol engine देखने को मिलेगा, जो कि सिर्फ मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ में पैर होगा। हालांकि दोस्तों गाड़ी का इंटीरियर लुक्स एंड डिज़ाइन थोड़ा डिसेंट हो सकता है, लेकिन features आपको लगभग सभी तरह के प्रीमियम ही देखने को मिले। लॉन्चिंग की बात करें तो Toyota Rush दिसंबर 2024 में लॉन्च हो जाएगा। नंबर थ्री पोजीशन पर skoda kaylaq। यह एक प्रीमियम Compact SUV होगी, जिसमें आपको LED headlights, advance infotainment system और ऑल व्हील ड्राइव जैसी सुविधाएं मिलेंगी। 2025 की पहली तिमाही में इसकी लॉन्चिंग की उम्मीद है और इसकी अनुमानित कीमत 15 लाख रुपए से 18 लाख रुपए होगी। नंबर दूसरी पोजीशन पर new generation venue. Hyundai की यह नई पेशकश आधुनिक डिजाइन और टॉप क्लास features के साथ आएगी, जैसे पैनोरमिक सनरूफ, वायरलेस चार्जिंग और डिजिटल कंसोल। इसकी लॉन्च डेट मिड दो शून्य दो पाँच हो सकती है और कीमत लगभग 9 लाख रुपए से 12 लाख रुपए के बीच रहेगी। और नंबर एक पोजीशन पर kia clavis और kia syrous।
किया ने दोनों कारों में नई तकनीक और दमदार इंजन देने की योजना बनाई है। clavis को मिड रेंज SUV माना जा रहा है, जिसकी कीमत तेरह लाख रुपए वन सिक्स लाख हो सकती है। syrous में प्रीमियम features और बड़े केबिन के साथ सत्रह लाख रुपए से बीस लाख रुपए तक की रेंज हो सकती है। तो दोस्तों, ये थी 2025 में आने वाली कुछ शानदार वन सीटर एसयूवीज और कॉम्पैक्ट SUV कारें। आपको इनमें से कौन सी कार सबसे ज्यादा पसंद आई? हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, share करें और हमारे चैनल को subscribe करना न भूलें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे।